हेलो बड़ीजब गाइज तो हम आज चुके आपके लिए नियुर इंट्रेस्टिंग वीडियो इससाथ फिर से और जो आज की वीडियो है वो हमारी पुराणी वीडियो है जो एंडुर 10 का अपडेट आपको समस्मिंग गैलक्सी में देखने को क्यों नहीं मिला था उसी का एक पार्ट है कि उस वीडियो कमेंट में बहुत से लोगे ने मेरे से यह पूछा था कि अगर आप हमारे फोन में जैसे अंडुर 10 का अपडेट नहीं आया है बढ़ हम चाहते हैं कि हमारे फोन में अंडुर 10 मलब अभी चले तो उसके लिए क्या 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 प्रोसेजर अपने मोबाइल में और इसके अंदर आपको कुछ भी मलब की मोबाइल को हाम वगयरा नहीं होगा बट एक में तींग यह है कि मैंने लोग कमेंट में रिप्लाइब करके भी का था भाई यह प्रोसेजर मत अप्लाइब करना क्योंकि इस आपका क्या होदा कि आपका परसनल फ़लिएल में ऊंद तैन पडेट लेने के लिए सबसे फर्स्तों खब एल क्या करना पडेगा कि आपको सबसे पहले जो आ आपको एक मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दूँगा। वीडियो के पर आपको जाना है और उसके दिस्क्रिप्चन से आपको एक फाइल है जो Android 10 की patch file है उसको download कर लेना है तो जब उसको आप extract करेंगे तो उसके अंदर आपको चार फाइल देखने को मिलेंगी अलगल पर अपर कार की तो आपको जैसे जैसे उस वीडियो में प्रोसेजर बताया गए आपको same to same करना है क्योंकि मैं दुबारा करके आपको ज प्रेस करेंगे और उसके जो कुछ इजी स्टेप्स हैं वो मैं बता देता हूं आपको सबसे पहले अपने मोबाईल को स्वीच ओफ कर लेना है देन स्वीच ओफ करने के बाद आपको क्या करने पड़ेगा कि जो आपकी पावर की है और जो वोल्यूम आपकी है उसको प्रे द्कवरी होता है ना हर फोन का अलग लग उसमें आजाओगे तो उसमें हैंब को second option मिलेगा कि आपको जो bootloader है उसको unlock कर ले मैंद बूट लोडर से एक option मिलेगा उस पर जा के आपको पावर की से select करने उसको और उस पर जाना है जाने के बाद जब तक वो एक डाउनलोडिंग को ओक्षिन दिखाएगा ब्लू ब्लू के लर में तो आपको अपने मोबाइल को महलब की उस लैप्टोप से कनेक्ट करना यह सारक सारा प्रोसेजर आपको उस वीडियो में देखने को मिलेगा तो आप वहां से जा कि उस वीडियो को चेक आउट कर लें और प्रोसेजर मैंने वीडियो में मनलब की कमेंट वगएर हमें बताया कि मलब थोड़ा रिस्की मैथड है आप ना ही करें तो अच्छा होगा बट फिर भी इतने लोगों ने पूछा है तो मैं सोचा है इस पर एक डेडिकेटी वीडियो बना दू तो लेकिन उससे पहले ही इ यह से इसे कुछ के फाइल है उनको अपको सेलेक्ट करना है उसमें आपको दस से पंदरा मिनिट का समय लग जाएगा जो फ्लैस होगी फ्लैस होने के बाद आपका जो मॉबाइल होता है वह डिरेक्ट मतलब की जब भी आप रिस्टार्ट वगएरा मोबाइल करते हैं फिर का फिर इसकी मैठड़ है तो यह थे हमारी वीडियो अगर आपको वीडियो चल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर दें ताकि ऐसे और इंट्रेस्टिंग वीडियो इन फ्यूचर आपको देखने को मिलती रहें